क्या बात है, तो शुरुआत हो चुकी है और वो भी शानदार तरीके से, जिसमें चीन के अब दिन लदने वाले हैं, क्योंकि भारत ने सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए फाइनेंशियल ईयर 2023 में रिकॉर्ड तोड़ एप्पल आईफोन का एक्सपोर्ट कर दिया है और इससे भारत से एप्पल आईफोन का निर्यात चार गुना बढ़कर चालीस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक का हो गया है। वहीं सप्लायर से स्थानीय उत्पादन में वृद्धि के कारण एप्पल अपने प्रीमियम डिवाइस के लिए मैन्युफैक्चरिंग हब बनने पर ध्यान केंद्रित करने में सक्षम रहा है। यहाँ एप्पल ने सारी सोर्सिंग लोकली की है, जो पीएलआई की एक बड़ी सक्सेस स्टोरी बन जाता है। बता दें कि एप्पल आईफोन भारत से करीब चालीस हज़ार करोड़ रुपए के निर्यात के आंकड़े को पार करने वाला पहला ब्रांड बन गया है, जो कि पिछले कुछ सालों में ही कंपनी ने यहाँ अपने मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाया है। वहीं ट्रेड और इंडस्ट्री के आंकड़े के अनुसार भारत का कुल स्मार्टफोन निर्यात भी वित्त वर्ष 2023 में पहली बार 10 अरब डॉलर के आंकड़े को पार कर गया है, जिसमें वित्त वर्ष 2023 में लगभग साढ़े तीन से चार अरब डॉलर के आंकड़े पर सैमसंग बैठा हुआ है। और यहाँ भारत का focus UK, Italy, France, Middle East, Japan, Germany और रूस सहित विकसित बाजारों में स्मार्टफोन एक्सपोर्ट कर रहा है, ताकि भारत अपनी सप्लाई चेन को मजबूत कर सके। और ऐसा करने से भारत चीन को एक बड़ी चोट पहुंचाता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ न केवल एक्सपोर्ट के लिए बल्कि घरेलू बाजार के लिए भी, जहाँ प्रीमियम डिवाइस की मांग में वृद्धि देखी जा रही है। और एप्पल एक मैन्युफैक्चरिंग सेंटर के रूप में भारत पर दो गुना प्रभाव डाल रहा है, जो कि भारत में कुल आईफोन उत्पादन का पाँच प्रतिशत हिस्सा है, जबकि 2020 में एक प्रतिशत से भी कम आंकड़ा था। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि कोरोना, मंदी और सप्लाई चेन में रुकावट के बावजूद भारत ने पाँच प्रतिशत उत्पादन आंकड़े को छुआ है और साल के शुरुआती महीने ही बीते हैं और यहाँ भारत ने एक बड़े लॉट का एक्सपोर्ट कर डाला है, जो जाहिर सी बात है 2024 आते आते दो गुना से भी ज़्यादा होने की उम्मीद है। आपको बता दें कि कंपनी के तीन ताइवानी कॉन्ट्रैक्ट मेकर फॉक्सकॉन, विस्ट्रॉन और पेगाट्रॉन वर्तमान में तमिलनाडु और कर्नाटक में अपने प्लांट से आईफोन 12, 13 और 14 मॉडल बनाते हैं और निर्यात करते हैं। और भारत की mobile phone industry PLI scheme की मदद से तेजी से बढ़ रही है, जिसका उद्देश्य चीन और वियतनाम से दूर इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माताओं को आकर्षित करना है। और इसका परिणाम ये रहा है कि मोबाइल फ़ोन भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात में सबसे बड़ा योगदानकर्ता बनकर सामने आया है।